जय हिंद defence aspirants, welcome back again. This is Divyanshu Pandey. आज के सेशन में हम China के द्वारा यूज किए जा रहे Reusable rockets मिशन के बारे में जानेंगे। साथ ही साथ हम ये भी देखेंगे कि इसरो Reusable rockets पर किस प्रकार से वर्क कर रही है। शुरुआत करते हैं आज के सेशन की। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि भारत का पड़ोसी China इकोनॉमी, मिलिट्री और स्पेस साइंस के लिहाज से काफी आगे है और इनके द्वारा अब अपने Reusable rockets पर वर्क किया जा रहा है। अब ये रीयूजेबल टेक्नोलॉजी होती क्या है, सबसे पहले ये जान लेते हैं। जब भी हम किसी रॉकेट को आपका लॉन्च करते हैं तो वो लॉन्च होने के बाद आपका उसका कोई यूज़ नहीं होता है और जितना हजारों करोड़ रुपए उसमें आपका इन्वेस्ट किया जाता है वो सिर्फ एक सिंगल यूज़ के बाद खराब हो जाता है। तो अब सभी देशों के द्वारा, जो जैसे अमेरिका, रशिया, भारत, China, इनके द्वारा ये वर्क किया जा रहा है कि किस प्रकार से Reusable रॉकेट की टेक्नोलॉजी को डेवलप कर सके। इसमें China Aerospace Science and Technology Corporation के द्वारा कहा गया है कि अब वो 4 मीटर और 5 मीटर डायमीटर के Reusable रॉकेट को पहली बार 2025-26 में आपका लॉन्च करेंगे और ये उस पर आपका काफ़ी तेज़ी से वर्क भी कर रहे हैं। हम सभी जानते हैं कि China के द्वारा काफ़ी महत्वपूर्ण कदम स्पेस साइंस में उठाए गए हैं। उनका स्पेस सेक्टर काफ़ी एडवांस भी है और वो अब न्यू जनरेशन की क्रू स्पेस क्राफ्ट जो कि लो अर्थ ऑर्बिट में भेजा जाएगा उसके उसमें जो है इस प्रकार के Reusable rockets का प्रयोग आपका करेंगे। China के द्वारा भी जो है मून मिशन आपका किया जा रहा है और लगभग ये कह रहे हैं कि 2030 तक हम अपना मून मिशन को करेंगे। A three core variant will be launched the Mengzhou crew spacecraft into the translunar orbit. हम जानते हैं कि China के द्वारा मून पर लगभग ये 2030 या उससे पहले ही अपने मैन मिशन को आपका करेंगे, जिसमें इनके द्वारा 3 एस्ट्रोनॉट को आपका चुना भी गया है। और आप भी जानते हो कि इसरो ने अपने टोटल 4 एस्ट्रोनॉट को तैयार कर लिए हैं जो कि भारतीय वायुसेना से लिए गए हैं। वो भी 2025 में मून पे तो नहीं बल्कि आपकी स्पेस में जाएंगे। China तो अपना मून मिशन भेज रहा है, भारत अपना मून मिशन वर्ष 2040 तक आपका भेजेगा। The Long March 10 lunar variant will be 92 meter long and will be able to launch 27 tons into the translunar orbit. तो जो काफ़ी हैवी पावरफुल आपकी मिसाइल होती वही इस प्रकार के मिशन को अंजाम देती, जैसे भारत का G S L V mark third है और भारत भी अपने मून मिशन पर कार्य कर रहा है और 2040 तक हमको ये उम्मीद है कि हम उसमें सफल आपका हो पाएंगे। CSC first move to develop a reusable rocket centered on a making a recoverable version of the Long March 8, इनको आपका नाम दिया गया है। अब इसमें क्या है, जैसे ये रॉकेट को हम लॉन्च करते हैं, जब ये आता है वापस तो उसका जो मेन हिस्सा रहता है उसको पैराशूट के माध्यम से ड्रॉप करवा लिया जाता है, जिससे कि वो पूरी तरीके से सुरक्षित भी रहता है और उसका यूज हम फिर दोबारा कर सकते हैं।
अगर हम सी एन एस सी के ए के बारे में बात करें, चाइना नेशनल स्पेस एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में, तो इनका स्थापना उन्नीस सौ तिरानवे में आपकी हुई थी, जो कि नेशनल स्पेस एक्टिविटीज़ को आपका मैनेज करते हैं और ये ऑर्गेनाइजेशन फोर डिपार्टमेंट के साथ मिलकर बनती है, जिसमें चाइना की general planning, system engineering, science technology, quality control, foreign affairs आपके आते हैं और इनका हेडक्वार्टर आपका बीजिंग में है और वाइस एडमिनिस्ट्रेटर के द्वारा इसको आपका असिस्ट किया जाता है। साथ ही साथ ये मेनली आपकी चाइना मिलिट्री और commission on science technology industry के साथ जो है सीक्रेट मिशन पर आपका ज्वाइंट कोलाबरेशन किया करती है। वहीं पर अभी आपने देखा होगा कि हमारी डीआरडीओ है, इसरो है, वो सभी क्या कर रही हैं, अपने रीयूजेबल लॉन्च व्हीकल टेक्नोलॉजी पे काम कर रही हैं। अभी इसरो के द्वारा जो है कर्नाटक के चित्रदुर्ग में आरएलवी रीयूजेबल लॉन्च व्हीकल को जो है इंडियन एयरफोर्स के चिनूक हेलीकॉप्टर से बांधकर आपका छोड़ा गया था और वो सेफली आपका लैंड हुआ था। जहां पर आप देख सकते हो ये हमारा आरएलवी है और इसके पीछे क्या लगा हुआ है, इसके पीछे आपका पैराशूट लगा है जो कि उसको एक प्रकार से रोकने में मदद करता है। और इस तरीके से हम देख सकते हैं कि रीयूजेबल रॉकेट स्टेजेस पर जो है सभी देश वर्क कर रहे हैं। अगर इनको ये उपलब्धि मिलती है और जो कि मिलती दिख रही है तो ये स्पेस के क्षेत्र में एक काफ़ी बड़ा कदम रहेगा। साथ ही साथ ये सबसे बड़ा ये रहेगा इसमें कि ये कॉस्ट इफेक्टिव रहेगा चाइना के लिए भी, भारत के लिए भी और जो भी देश इसमें काम कर रहे हैं। तो भारत को इसमें तो आपका सफलता मिल भी चुकी है और भारत ने काफ़ी सीरीज ऑफ एक्सपेरिमेंट इससे कर लिए हैं। आप सभी डिफेंस एस्पिरेंट ये भी जानते रहिए कि जो रीयूजेबल लॉन्च व्हीकल्स की टेक्नोलॉजी होती है, ठीक है, इनको पहले हम हुक करते हैं एयरक्राफ्ट से। The RLV will be used to develop technologies like hypersonic flight, autonomous landing, return flight experiment, powered cruise flight और स्क्रैमजेट प्रोपल्शन एक्सपेरिमेंट के लिए आपका इस्तेमाल किया जाता है, जिससे कि हम इसका विकास कर सकें। तो ये थी रीयूजेबल लॉन्च व्हीकल के बारे में बातें जिसको मैंने आपको बताया है। क्लास अच्छी लगी हो क्लास तो क्लास को लाइक शेयर ज़रूर कर दें। साथ ही साथ हमारे SSB interview online course, NDA, CDS, MNS, AFCAT, territorial army, ACC में इनरोल होकर अपनी तैयारी बेहतर करें। और इन सभी कोर्स की लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है। वॉरी टेन कोड का यूज़ कर लीजिएगा जिससे कि आपको टेन परसेंट का फ्लैट डिस्काउंट मिल सके। जय हिंद।
अगर आप एक डिफेंस एस्पिरेंट हैं और SSB interview, NDA, CDS, AFCAT जैसे एग्जाम्स के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो आप SSBCrackExams के कोर्स को चेक करना ना भूलें। आप हमारी लर्निंग एप्लीकेशन को गूगल प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं।